नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ओमिक्रोन की तैयारी, सरकार ने दिए साढ़े सत्रह करोड़ रुपए। झारखंड में कोरोना के ओमिक्रोन वेरिएंट से संभावित तीसरी लहर से निपटने को लेकर तैयारी तेज कर दी गई है। बता दें, संक्रमितों की संख्या में बढ़ोतरी की संभावना को देखते हुए एक तरफ जहां अस्पतालों को तैयार किया जा रहा है, वहीं स्वास्थ्य विभाग राज्य में कोरोना जांच की रफ्तार को भी तेज करने की तैयारी में है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के प्रस्ताव पर मंत्रिपरिषद के साथ साथ मुख्यमंत्री ने भी स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने लैबों की स्थापना के लिए साढ़े सत्रह करोड़ रुपए स्वीकृति प्रदान कर दी है। बता दें, प्रज्ञा फाउंडेशन के राज्य प्रभारी मनीष कुमार पांडे ने कहा कि लैबों की स्थापना का कार्य किया जा रहा है। रांची समेत पूरे राज्य में 19 दिसंबर से कोल्ड डे की स्थिति बन रही है। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस तक आ सकता है, वहीं अधिकतम तापमान में भी कमी आएगी। बता दें, पूर्वानुमान के अनुसार अधिकतम तापमान भी सामान्य से चार से पाँच डिग्री नीचे आने की संभावना है। ऐसे में कोल्ड डे की स्थिति बनेगी। मौसम विभाग के अनुसार अधिकतम तापमान सामान्य से साढ़े चार से छः डिग्री सेल्सियस कम हो और न्यूनतम तापमान दस डिग्री से नीचे हो तो इसे कोल्ड डे कहा गया है। ओमिक्रोन संक्रमित संदिग्ध महिला की रिम्स से छुट्टी। ओमिक्रोन के खतरे के बीच एक बेहद ही राहत देने वाली खबर सामने आई है। बता दें, रिम्स में भर्ती महिला की जांच में ओमिक्रोन नहीं निकला है, जिसके बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। आपको बता दें कि केरल से रांची आने के बाद महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वहीं जांच के बाद सामने आया कि महिला को संक्रमण नहीं है। आदिवासी मूलवासी का राजभवन के पास महाधरना कल। आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठनों के संयुक्त मोर्चा की कोर कमेटी की विस्तारित बैठक शनिवार को बरियाती के तेतर टोली सरना स्थल में हुई। बता दें, संगठन के डॉक्टर कर्मा उरांव की अध्यक्षता में हुई बैठक में 20 दिसंबर को राजभवन के पास स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर महाधरना कार्यक्रम की तैयारी पर चर्चा हुई। यह तय किया गया कि महाधरना के समापन पर झारखंड के राज्यपाल के नाम प्रेषित ज्ञापन राज्य भवन को सौंपा जाएगा। बैठक का संचालन अंतु तिर्की ने किया। जेपीएससी अभ्यर्थियों के समर्थन में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पहुंचे मोराबादी। जेपीएससी अभ्यर्थियों को जबरन हटाने के विरोध में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और विधायक भानु प्रताप शाही मोराबादी मैदान पहुंचे। बता दें, इस दौरान विधायक भानु प्रताप शाही ने मुख्यमंत्री से पूछा कि परीक्षा रद्द करने के लिए मोराबादी में धरना पर बैठे छात्र कहां रखे गए हैं। यह लोकतंत्र की हत्या है। कैंडिडेट के घर वाले भी परेशान हैं। बता दें कि जेपीएससी पीटी परीक्षा के विरोध लगभग 50 दिनों से जारी है। इसको लेकर मोराबादी में धरना प्रदर्शन से लेकर विधानसभा सत्र में गहमा गहमी बनी हुई है।
लड़कियों की शादी की उम्र 16 साल कर देना चाहिए, मंत्री हफीजुल। झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण तथा पर्यटन, कला, संस्कृति एवं खेलकूद विभाग के मंत्री हफीजुल अंसारी लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाने के विरोध में हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाने की बजाय उनकी शादी की उम्र कम करनी चाहिए। बता दें, मंत्री के अनुसार लड़कियों का शारीरिक विकास लड़कों की अपेक्षा अधिक तेजी से होता है। इसे देखते हुए शादी की उम्र घटाकर 16 साल कर देना चाहिए। हालाँकि उन्होंने यह भी कहा कि शादी की आयु कम न हो तो कम से कम इसे 18 साल ही रहने दिया जाए। अंतर्राज्यीय फुटबॉल टूर्नामेंट। पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के पुलिस स्टेडियम में आयोजित अंतर्राज्यीय फुटबॉल टूर्नामेंट के चौथे दिन शनिवार को लालपनिया बोकारो एवं दानापुर पटना की टीम के बीच मैच खेला गया। बता दें, रोमांचक मैच में बोकारो ने दो एक के अंतर से जीत हासिल कर दानापुर पटना की टीम को टूर्नामेंट से बाहर का रास्ता दिखा दिया। बता दें, बोकारो ने अपना स्थान सेमीफाइनल में सुरक्षित किया है। जेपीएससी परीक्षा परिणाम आने के बाद विपक्ष के पेट में हो रहा दर्द, मुख्यमंत्री। झारखंड मुक्ति मोर्चा के बारहवें अधिवेशन को संबोधित करते हुए पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना में हम लोगों ने मजदूरों को हतोत्साहित नहीं होने दिया, जो बाहर से आए थे, जो रोज कमाते खाते थे, उन्हें जीविका दिया। बता दें, झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने कहा कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, क्या गरीबों को सहारा देना हमारी जिम्मेदारी नहीं? कुछ नहीं मिला तो सड़क जाम करेंगे। जेपीएससी के एग्जाम में सबसे अधिक बच्चे शामिल हुए, जब रिजल्ट आया तो कई सारे विवाद खड़ा करने का प्रयास। एग्जाम में पचहत्तर प्रतिशत से अधिक एससी, एसटी, ओबीसी बच्चे हैं। बता दें, पहले पच्चीस प्रतिशत झारखंड के होते थे, पचहत्तर प्रतिशत बाहरी होते थे। उनके पेट में दर्द होना लाजिमी है। हमने सरकार बनाई है, कांग्रेस और राजद का सहयोग है। लोगों को, मूलवासी आदिवासी को हमसे काफ़ी उम्मीद है। जनजातीय क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षकों की कमी जल्द दूर होगी, राज्यपाल। रांची विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं के जीर्णोद्धारित भवन का उद्घाटन शनिवार को राज्यपाल रमेश बैस ने किया। बता दें, दो मंजिले भवन में ऑडिटोरियम के साथ साथ तमाम मूलभूत सुविधाएँ उपलब्ध है। इसका जीर्णोद्धार लगभग तीन करोड़ के रूसा फंड से किया गया। बता दें, यहाँ सभी नौ जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं के स्वतंत्र विभाग हैं। इसे सोहराई पेंटिंग से सजाया गया है। जल्द ही यहाँ म्यूरल आर्ट भी दिखेगा। झारखंड में कोरोना के उन्नीस नए केस मिले हैं, जबकि पंद्रह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उनचालीस है। भारत में इकहत्तर सौ पैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि सतासी सौ छः मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरासी हज़ार छः सौ पैंसठ है।